दीपावली त्योहार के दौरान लोग अपने घरों में पटाके चला रहे हैं, वहीं जांजगीर में पटाके की चिंगारी हाई स्कूल मेदान से दुकान में चली गई, जिससे पटाका दुकान जल कर राख हो गई, इससे दुकानदारों को हजारों रूपे के नुक्सान की खबर है आग जनी के बाद लोगों ने फायर ब्रिकेट को सूचना दी आसपास के लोगों ने पानी डाल कर आग बुचाने की कोशिश की मगर आग पर कोई काबू नहीं पाया गया बाद में फायर ब्रिकेट की टीम ने आग पर काबू पाया इस बारे में दुकानदारों ने बताये कि पटाके के चंगारी पहुंचने के बाद दुकान में आग लग गई अगर आग लगी हुई है और एक दुकान में थोड़ा बहुत आग लगा है मेरे बगल वाले में एक दुकान खाली था बगल में तो यहां आपने जो अगनी समन की गाड़ी हो तत्काल प्रभाव में आप जने को नुक्सान लग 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 के आस्वास कर लुक्सान हुआ है आपको पता दे कि इस समय हाई स्कूल मेदान में 52 पटाका दुकाने लग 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 हुई है जिला प्रशासन ने पटाका जलाने के दौरान सावधानी बरतने की अपील नागरिकों से की है इसके बावजूद नियमों का पालन नहीं करने से इस तरह की घटना हुई है